So friends, आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को पताना वाला हूँ PTM के नए अपडेट के बारे में तो PTM ने अपने PTM PostPit को अपडेट कर दिया है, इसके usage limit को बढ़ा दिया है तो अब आप अपने PTM PostPit के amount को काफी जगों पर use कर सकते हैं तो अगर आपको भी जानना है कि आप अपने PTM PostPit के amount को किन-किन जगों पर use कर सकते हैं तो ध्यान से दिखी इस पूरे वीडियो को So hi friends, मैं हूँ यास, आप देख रहे हैं समझ ब्रदस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को So friend, PTM के नए feature PTM PostPit के बारे में आप सभी को पता ही होगा अगर आप लोग को PTM PostPit के बारे में नहीं पता है तो इसके उपर मैंने complete वीडियो बनाया है जिसमें मैंने इसके सारे features और benefits बता हैं तो अगर आप लोग को वीडियो देखना है तो उसका link में आप लोग को देदी है इसके आप उस वीडियो को देख सकते हैं तो सबसे फ़ले आप अपने PTM के app को update कर लिजे और जैसे ही आप अपने PTM के app को update कर लेंगे उसके बाद आप लोग को PTM pushpad के option में क्लिक करना है जैसी आप इसमें क्लिक करेंगे तो यहाप लोग को बिल्कुल ही नया interface दिखने को मिल जाएगा तो where to use का जो option है जैसे ही आप उसमें क्लिक करेंगे तो आप लोग को काफी आसानी से यह पता चल पाएगा कि आप अपने PTM pushpad के amount को किन किन जगों पर यूज कर सकते हैं तो मैं आप लोग को यहां पर दिखा दिता हूं, तो आप यहां पर देख सकते आप इतने सारे जगों पर PTM Hoşpad का amount यूज कर सकते हैं, जो कि पहले नहीं था आप पहले PTM Push Pit के amount को सिर्फ कुछ-कुछ जगों पर यूज कर सकते थे जैसे कि पहले के PTM Push Pit से आप सिर्फ recharge कर सकते थे movie ticket book कर सकते थे और PTM mall से shopping कर सकते थे बट उस limit को आप बढ़ा दिया गया है और अब आप काफी ज़्यादा जगों पर PTM Push Pit का amount यूज कर सकते हैं तो मैं आप लोग को एक एक करके सब भी बता दिता हूँ तो इसे अलग-अलग section में divide कर दिया गया है ताकि आप लोग को बड़ी आसानी से पता चल पाए कि आप PTM Push Pit को किन-किन जगों पर यूज कर सकते हैं तो recharge and bill payment के option में आएंगे तो यहाँ पर आप tripad mobile recharge कर सकते हैं postpad mobile recharge कर सकते हैं DTH, broadband, landline, data card और cable TV तो आप इन जगों पर PTM Push Pit के यूज कर सकते हैं travel booking में आएंगे तो bus ticket booking flight ticket booking और train ticket booking आप कर सकते हैं movies मतलब कि entertainment और shopping में आएंगे तो आप movie ticket book कर सकते हैं PTM call से shopping कर सकते kayak औरenan storage का option में आएंगे तो यहाँ पे पर प्र कर सकते रहें grocery store पर भी 242 कर सकते हैं और restaurant पर भी pay कर सकते हैं आप अपने यहाँ पर ऐमाउंट को तो अब आप जो इस्टोर का चीज़े हैं यह मुझे सबसे ज़्यादा अच्छी लगी क्योंकि इसमें हमें काफी ज़्यादा बेनेफिट मिल जाएगा क्योंकि पेटीम पोश्टपेट का एमाउंट आप तुरंत यूज कर सकते हैं और उसका जो पेमेंट है वो आपको नेक्ष्ट मन करना रहता है मतलब कि आप लोग को एक तरह से एक मेहने का लोन दी दिया जाता है पेटीम के तरफ से तो यह काफी अच्छा फीचर है तो आप यहां पर देख सकते हैं कि आप अपने पोश्टपेट के अमाउंट से इन सभी जगों पर यूज कर सकते हैं उस एमाउंट को तो जैसे कि बाकी यह मैं आप लंग को बता देता हूं कि इस सचया कर सकते हैं पेटीम पोश्ट पट से प्राप को एब नहीं है तो जैसे है आप store का QR code scan करेंगे तो आपके सामने payment page जो है create हो जाएगी और उसके बाद आपको amount enter करना है जो भी amount आपको pay करना है वो amount enter करना होगा तो मैं यहाँ पर से simply 10 rupees add कर लेता हूँ 10 rupees enter कर लेता हूँ और amount enter करने के बाद आपको back आजाना है जैसे आप back की option में click करेंगे तो यहाँ पर आप लोग को नीचे के तरफ एक option देखने को मिल जाएगा जो कि है pay using का तो pay using में आप अभी देख सकते हैं अभी pay tm wallet selected है मतलब कि अभी जो amount है वो deduct होगी मेरी pay tm wallet से बट मुझे pay tm post fit का amount यूज करना है तो उसके लिए मुझे arrow की option में click करना होगा जैसे में इस option में click करना हो तो यहाँ पर pay tm post fit का option आ जाएगा तो जैसी आप pay tm post fit के option में click करेंगे तो यहाँ पर से आप pay securely करेंगे तो जो भी amount है वो आपके pay tm post fit के amount से deduct हो जाएगी तो कुछ इस तरह किसे आप pay tm post fit के amount को किसी भी store पर payment करने के लिए यूज कर सकते हैं तो आप यहाँ पर से directly pay securely कर सकते हैं या फिर आप यहाँ पर से cut कर सकते हैं तो cut करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं कि pay using में pay tm post fit आ चुका है और उसके बाद यहाँ पर से आप pay securely क कर सकते हैं तो आप कुछ इस तरह किसे आप अपने pay tm post fit के amount को किसी store पर भी payment करने के लिए यूज कर सकते हैं तो अब आप अपने pay tm post fit के amount को petrol pump पर यूज कर सकते हैं ग्रोसरी store पर यूज कर सकते हैं और restaurant पर भी यूज कर सकते हैं तो यह जो pay tm का update है मुझे pay tm की लगा होगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, सेयर कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बैल अको प्रेस कर लिजिए, क्योंकि मैं आप लोग के लिए नए नए वीडियो से लेकर आते रहता हूं, तो आज के लिए बस इतन नहीं, जैहिन, बंदे म आत्रम, थैंक यू